Hey guys, welcome back once again, a very good morning to all of you. आज इस सेशन में हम बात करेंगे कि जो coaching है वो UPSC के लिए या UPPCS के लिए नेसेसरी है या फिर हम सेल्फ स्टडी से भी तैयार कर सकते हैं। तो देखिए, ये जो coaching लेने वाला जो एक पॉइंट रहता है ये डिपेंड करता है पर्सन टू पर्सन, ठीक है। सपोज़ आप हैं, आप coaching लेते हैं, उसके साथ साथ आप सेल्फ स्टडी भी अच्छे से करते हैं, जो भी coaching में चल रहा है उसके साथ में आप ट्यूनिंग बना के चलते हैं, तो आपको coaching बेनिफिट देगी, ठीक है। क्योंकि जो भी प्रॉपर गाइडेंस आपको चाहिए है, जो भी आपको एक मेंटरशिप चाहिए, वो आपको उस coaching से मिल रही है। बट अगर कोई एक ऐसा बंदा है जो coaching में जो पढ़ाया जा रहा है उसको रिवाइज़ नहीं कर रहा है, सेल्फ स्टडी पे ध्यान नहीं दे रहा है, उसकी एफिशिएंसी नहीं है बिल्कुल भी सेल्फ स्टडी में, वो कंसिस्टेंट नहीं है, हार्ड वर्क नहीं कर रहा है, तो फिर उसको coaching से कोई प्रॉफिट, कोई बेनिफिट नहीं होगा, ठीक है। तो coaching नेसेसरी है कि नहीं, तो coaching बिल्कुल भी नेसेसरी नहीं है, ठीक है। ये हर इंसान पे, हर इंडिविजुअल की एक अपनी चॉइस होती है, उस पर्सन टू पर्सन वेरी करता है, ठीक है। अब इसमें ये होता है कि क्या coaching के बिना भी निकाला जा सकता है? बिल्कुल निकाला जा सकता है। आप देखते होंगे कि लगातार इतने सारे लोग हैं जो बिना किसी coaching के निकालते हैं। देखिए, पहले का ज़माना और था, पहले के टाइम में क्या होता था कि इतना ज़्यादा इंटरनेट की रीच नहीं थी, इतना ज़्यादा इंटरनेट का पेनिट्रेशन नहीं था, तो इतनी चीज़ें ऑनलाइन अवेलेबल नहीं थी। अब आपको ऑनलाइन हर सब सारी चीज़ें मिलती हैं। अब आज आप मेरा ये वीडियो जो है ये देख रहे हैं, आप मेरा लेक्चर सुन रहे हैं, तो ये भी सब इंटरनेट का इतना जो रीच बढ़ी है उसकी वजह से ही हो रहा है। तो इस तरह से बहुत से ऑनलाइन आपको लेक्चर्स मिलेंगे, बहुत सारी चीज़ें मिलेंगी जिनसे आप बेनिफिट ले सकते हैं। अल्टीमेटली ये डिपेंड करता है कि आप सेल्फ स्टडी में कितना एफिशिएंट हैं, उसके अलावा आप हार्डवर्क कितना पुट कर रहे हैं, इसके अलावा आपका डेडिकेशन कितना है। अगर आपका वो है और उसके अलावा आपको अगर coaching आप लेते हैं, वहाँ पे आपको अगर सही गाइडेंस मिलता है तो आप ईजिली क्रैक कर ले जाएंगे। अगर आपको coaching सपोज़ आपने लिया और आप उतना आपकी ट्यूनिंग वहाँ पे नहीं हो पा रही है, वहाँ पे पढ़ाया जा रहा है स्पेक्ट्रम में कुछ, स्पेक्ट्रम का कोई टॉपिक कवर किया जा रहा है या लक्ष्मीकांत का कोई एक टॉपिक है जो उसमें दिया है वो वहाँ पे कवर किया जा रहा है, एंड आप घर आके उसको पढ़ नहीं रहे हैं, रिवाइज़ नहीं कर रहे हैं, तो फिर आपको coaching से बेनिफिट नहीं होगा। इसीलिए कई बार ऐसा देखने में आता है कि सपोज सौ लोगों ने coaching किया तो अस्सी का नहीं होता है, बीस का होता है, क्योंकि उन बीस लोगों ने सेल्फ स्टडी पे भी फोकस किया। आपको वो इग्नोर नहीं करना है। आप केवल केवल अगर इस सहारे रहेंगे कि नहीं coaching में कर लूँगा तो मेरा निकल जाएगा, तो ऐसा नहीं है। अगर ऐसा होता तो फिर जो भी बंदा coaching कर रहा है उसका निकल गया होता, ठीक है ना। आजकल हर चीज़ मार्केट में अवेलेबल है। लाइक आपको टेस्ट सीरीज़ मिल जाती है, आपको जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हैं वो मिल जाते हैं, आपको पूरा एनालिसिस मिल जाती है ऑनलाइन, इतने इतने अच्छे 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 लोगों के लेक्चर्स हैं, पूरा स्टडी मटेरियल आपको मिलता है। बशर्ते आपके पास एक डेडिकेशन होना चाहिए, आपके पास पैशन होना चाहिए कि हाँ यार I have to do this thing, I have to read this thing, ठीक है। वो अगर आप करते हैं तो आपका होगा, राइट। हाँ, ये ज़रूर है कि coaching नेसेसरी नहीं है, absolutely not, but guidance is very important. अगर गाइडेंस आप नहीं लेंगे, आपको अगर कहीं से आपने मेंटरशिप नहीं ली है, तो आप ये जान ही नहीं पाएंगे तीन चार साल तक तो, पाँच साल तक तो, कि भैया ये इसमें चल क्या रहा है, मुझे क्या चीज़ पे फोकस करना था, किस चीज़ पे मुझे फोकस नहीं करना था। ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि देखिए ये इतना सब्जेक्टिव एग्जाम है, यहाँ पे प्री है, मेंस है, देन इंटरव्यू है। अगर यहाँ पे आपने ये स्टार्टिंग में ही अपने अटैम्प्ट्स में ये चीज़ नहीं नोटिस की कि What not to study and what to study, तो फिर आप इसी में घूमते रह जाएंगे। मार्केट में स्टडी मटेरियल इतना ज़्यादा है, coaching इतनी ज़्यादा है, उनकी टेस्ट सीरीज़, उनका पूरा एडवर्टीज़मेंट इतना ज़्यादा है कि आप उसी ट्रैप में फंसे रहेंगे कि यार मुझे ये करना है कि ये करना है। तो आपको सही गाइडेंस की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। लोगों का एक दो अटैम्प्ट तक तो उन्हें पता ही नहीं चलता है कि यार मुझे ये गलती नहीं करनी थी, वो अपनी जो गलतियाँ हैं वो रिपीट करते रहते हैं। इसी में उनका एक दो अटैम्प्ट, तीन अटैम्प्ट निकल जाता है, फिर उनको पता लगता है अरे यार मुझे ये चीज़ करनी ही नहीं थी। तो गाइडेंस या मेंटरशिप जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, बट coaching नेसेसरी नहीं है। वो आपकी सेल्फ स्टडी, हार्ड वर्क, इन सब पे भी डिपेंड करता है। इसके अलावा आपने देखा कि बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्होंने coaching किया, वो पहले साल में ही निकल गए। बहुत से लोग ऐसे हैं जो तीन तीन चार चार साल से coaching कर रहे हैं, उनका नहीं निकलता है। तो वही चीज़ है, because देखिए coaching आप जा रहे हैं तो वहाँ पे आपका टाइम भी जा रहा है, फ़ीस भी आप पे कर रहे हैं। उसके अलावा वहाँ पे आप सपोज़ दो घंटे के लिए पढ़ने गए, आपका एक घंटा और लग गया, आप चाय पानी के लिए निकल गए। तो ये सब जो चीज़ें हैं, ये सब जब आप coaching करते हैं तो बहुत ज़्यादा मायने रखती हैं। तो I hope कि आपको थोड़ा सा एक आइडिया मिला होगा। लगातार आप लोग के द्वारा पूछा जा रहा था ये, तो मैंने सोचा कि इस पर आपको एक बता दूंगा। बाकी ये तो डिसीजन आप ही का है कि आपको coaching लेनी है कि नहीं। तो I hope कि आपको इससे कुछ आइडिया मिला होगा। लगातार पढ़ते रहिए, कीप सपोर्टिंग। अगर चैनल को सब्सक्राइब ना किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।